Everyone, my name is Dr. Amit Vats, Assistant Professor in the Department of Applied Science and Humanities. Student, today we discuss lecture number 36, change of variable in double integration, यानी डबल इंटीग्रेशन का वेरिएबल कैसे चेंज किया जाता है। लेकिन इस लेक्चर में हम स्पेशली जो चेंज करने वाले हैं कार्टेशियन टू पोलर, यानी कार्टेशियन फॉर्म को पोलर फॉर्म में कन्वर्ट करेंगे। यानी हमारा जो इंटीग्रेशन है वो एक्स वाई में दिया है और एक्स वाई को आर और थीटा में कन्वर्ट करना है। इसका कन्वर्जन हमने पहले भी पढ़ा है, लेकिन इंटीग्रेशन में कैसे उसका यूज़ करते हैं उसको अभी हमें समझना है। तो यानी हमें ट्रांसफॉर्म करना है Cartesian Co-ordinate को Polar Co-ordinates में, तो उसको कन्वर्ट कैसे करते हैं स्टूडेंट, पहले उसको समझ लेते हैं। तो जब हमें ये कॉन्सेप्ट समझ में आएगा तभी हम इंटीग्रेशन कर पाएंगे। तो ये पहले भी हमने डिस्कस किया है वैसे कि मेरे पास कोई भी कर्व है, मान लीजिए जो कर्व है वो एक्स वाई में है, उस पर कोई लाई करता है पॉइंट जिसके कोऑर्डिनेट एक्स वाई है, यानी कि एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस में आपका कर्व है। ये मेरा एक्स एक्सिस वाई एक्सिस हो गया। मान लीजिए ये मेरे पास कोई रेडियस वेक्टर are है जो एक्स एक्सिस के साथ थीटा एंगल बनाता है। अब अगर स्टूडेंट ये थीटा एंगल बनाता है तो इसको अगर आप देखें तो ये मेरे पास एक परपेंडिकुलर हो जाएगा और ये मेरे पास बेस हो जाएगा। यानी बेस होता है x equals to r cos theta और जो परपेंडिकुलर है वो वाई इक्वल्स टू हो जाता है आर साइन थीटा। ये ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके हैं। यानी जब मुझे अपनी कार्टेशियन फॉर्म को पोलर में कन्वर्ट करना होगा तो x की जगह पे आर कोस थीटा पुट करना पड़ेगा और y की जगह पे आर साइन थीटा पुट करना पड़ेगा। यानी जब स्टूडेंट मैं अपने कर्व को ट्रेस करूंगा तो मैंने उसका एक वर्किंग रूल दिया है, तो कैसे मैं उसका वर्किंग रूल दे रहा हूं उसको समझिए। स्टेप नंबर वन में trace the curve and find the limit. सबसे पहले आपको कर्व को ट्रेस करना होगा और उसकी लिमिट को फाइंड करना है for the variable r and theta in the region R. यानी जो भी रीजन बन के आएगा उस रीजन में आर और थीटा को आप कैलकुलेट करेंगे। स्टेप नंबर टू में कैसे आप उसको कैलकुलेट करने के बाद x की जगह आपको पुट करना होगा आर कोस थीटा और y की जगह आपको रखना होगा आर साइन थीटा। वो मैंने आपको फिगर में दिखाया है कैसे हम उसको निकालेंगे। लेकिन इसके साथ साथ चूंकि इंटीग्रेशन में डी एक्स डी वाई भी आता है तो आपको उसको भी चेंज करना होगा। तो उसको हम कैसे चेंज करते हैं, चूंकि x आर कोस थीटा यानी दो वेरिएबल का फंक्शन है, y भी दो वेरिएबल का फंक्शन है, दो वेरिएबल दो के ही हो गए हैं, यानी मुझे एक जैकोबियन निकालना पड़ेगा। जो जैकोबियन निकलेगा x और y का विद रेस्पेक्ट टू r और थीटा, क्योंकि दोनों में साइमल्टेनियसली चेंज आ रहा है, तो उसका हमें एक जैकोबियन बनाना होगा। और जैकोबियन की डेफिनेशन से हम समझते हैं कि यहाँ पर आता है del x upon del r Del x upon del theta, del y upon del r, del y upon del theta. जैसे ही मैं इसको सॉल्व करूँगा तो इसकी वैल्यू आर आएगी। यानी स्टूडेंट ध्यान दीजिए, जब आप डी एक्स डी वाई को रिप्लेस करेंगे तो वहाँ पर डेफिनेशन हो, हो जाती है Jacobian of d r and d theta, यानी आपकी डेफिनेशन हो गई है R D R D theta. यानी स्टूडेंट जब आप एक्स को आर कोस थीटा और वाई को आर साइन थीटा रखेंगे तो आपको उसका डी एक्स और डी वाई भी चेंज करना होगा और वो डी एक्स डी वाई की जगह आ जाएगा आर डी आर और डी थीटा। यानी जब भी मुझे Polar Co-ordinate में कन्वर्ट करना है तो मेरे पास डेफिनेशन ये बन गई है कि मेरा जो इंटीग्रेशन है, जो भी मुझे इंटीग्रेशन दिया गया है, अगर मेरे पास एक इंटीग्रेशन है जो कार्टेशियन फॉर्म में है, यानी जिस रीजन में मैं ले रहा हूँ x y d x d y, तो ये मेरा इंटीग्रेशन चेंज होकर के इस तरीके से आ जाएगा कि रीजन तो एज it is रहेगा, उसकी लिमिट बस केवल आर और थीटा में हो जाएगी। इस फंक्शन में आर कोस थीटा आ जाएगा एक्स की जगह पे, वाई की जगह पे आर साइन थीटा आ जाएगा और साथ में आएगा आर डी आर और डी थीटा। यानी मेरे जो इंटीग्रेशन है उसका कन्वर्जन जब मैं देखूँगा तो वो कुछ इस फॉर्म में लाई करेगा, यानी इस तरीके से मैं उसे कन्वर्ट करूँगा। तो this is the definition change of the integration Cartesian to polar. यानी जब मैं उसे कार्टेशियन से पोलर में कन्वर्ट करता हूँ तो मैं इस तरीके से उसको कन्वर्ट कर देता हूँ, यानी x की जगह पे आर कोस थीटा, वाई की जगह आर साइन थीटा, और जहाँ डी एक्स डी वाई आएगा उसी रीजन के लिए वहाँ आर डी आर और डी थीटा को रखा जा सकता है। स्टूडेंट एग्जाम्पल एक देखते हैं, उसमें हम किस तरीके से इसको सॉल्व कर सकते हैं, क्या इसकी इंपॉर्टेंस है ये भी मैं आपको अभी बताऊंगा, अगले एग्जाम्पल में डिस्कस करूंगा, लेकिन पहले एक सिंपल एग्जाम्पल में इसमें लगा के दिखाता हूँ। तो यहाँ पर इसने कहा है using change of Polar Co-ordinates, क्यों हम इसको लगाना पड़ रहा है, क्यों इसकी आवश्यकता है, उसको भी मैं आपको दिखाऊंगा, क्योंकि क्वेश्चन को बहुत ज़्यादा इजी कर देता है। कैसे इजी कर रहा है अभी समझाऊंगा आपको, लेकिन फिर भी एक क्वेश्चन पहले सॉल्व करके देखते हैं। उसने ये कहा है कि जो गिवन लिमिट्स हैं वो है एक्स जीरो और वन के बीच में, एंड जो वाई है वो जीरो और square root of one minus x square के बीच में है। स्टूडेंट इसके अकॉर्डिंग अगर मैं चेंज, चेंज करूं इसे तो x square plus y square equals to one और y is greater than equals to zero हो रहा है, यानी एक सर्किल का इक्वेशन है। सर्किल का इक्वेशन क्योंकि एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस में केवल है, तो अगर मैं इसको देखूं तो सर्किल का इक्वेशन कुछ ऐसे आ रहा है। अब Polar Co-ordinates की चूंकि मैं बात कर रहा हूं तो यहाँ पर अगर मैं देखूं तो x इक्वल्स टू जीरो था, यहाँ पर y इक्वल्स टू जीरो था और ये कर्व मुझे दिया गया था। Polar Co-ordinate में जब मैं इसको कन्वर्ट करूँगा तो इस तरीके से ये कन्वर्जन हो जाएगा, यानी ये इसका रेडियस वेक्टर बनेगा, ये इस तरीके से कन्वर्ट हो जाएगा। तो जैसे ये कन्वर्ट हो रहा है तो स्टूडेंट ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर जो मेरा आर होगा आर वो जीरो से चलेगा और कहाँ तक जा रहा है, रेडियस तक। इसकी रेडियस कितनी है, वन, यानी आर की जो वैल्यू है वो जीरो और वन के बीच में लाई कर रही है। अब अगर मैं देखूँ थीटा, तो चूंकि यहाँ पर मेरा इनिशियल लाइन होता है थीटा जीरो होता है, चूंकि सर्किल जो बना मेरा इस पॉइंट तक बना है, यहाँ पे थीटा इक्वल्स टू मुझे पता है पाई बाय टू होता है। तो अगर मैं अपने इंटीग्रेशन को कन्वर्ट करूँ तो मेरा इंटीग्रेशन कुछ ऐसे बन रहा है कि r very equals to zero to one और theta equals to zero to pi by two, और इंटीग्रेशन है डी वाई और डी एक्स, सॉरी इंटीग्रेशन हो जाएगा आर डी आर और डी थीटा, क्योंकि मुझे डी एक्स डी वाई की जगह पे ये रखना होता है। अब स्टूडेंट चूंकि दोनों ही लिमिट कांस्टेंट है, इसी में मेरी ज़्यादा हेल्प होती है, इंटीग्रेशन को ये आसान करता है। कैसे इसने आसान कर दिया आप देखिए, दोनों इंटीग्रेशन के लिमिट कांस्टेंट है। अगर वेरिएबल में होती तो कोई अंदर बाहर इंटीग्रेशन के नहीं जा सकता, लेकिन चूंकि दोनों लिमिट कांस्टेंट है तो मैं इस लिमिट को ऐसे भी लिख सकता हूँ कि theta equals to zero to pi by two d theta और r equals to zero to one r d r, यानी ये इंटीग्रेशन हो जाएगा थीटा और लिमिट है पाई बाई टू, और ये इंटीग्रेशन हो जाएगा आर स्क्वायर बाई टू और इंटीग्रेशन की लिमिट है जीरो टू वन। तो यहाँ से मुझे पाई बाई टू मिल रहा है, यहाँ से वन बाई टू मिल रहा है, आंसर हो जाएगा पाई बाई फोर। तो ऐसे मैं अपना इंटीग्रेशन सॉल्व कर सकता हूँ, क्योंकि दोनों लिमिट कांस्टेंट थी इसलिए मैंने अलग-अलग कर दिया। अगर लिमिट कांस्टेंट नहीं होती तो मैं ये कॉन्सेप्ट यानी मल्टीप्लिकेशन का ये कॉन्सेप्ट भी नहीं देता। अगर वेरिएबल में लिमिट होती तो फिर लिमिट अंदर और बाहर ऐसे नहीं जा सकती, लेकिन दोनों लिमिट कांस्टेंट है तो मैंने अलग-अलग उसको कर दिया है। तो इस तरीके से हम अपनी प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। जिस क्वेश्चन की मैं बात कर रहा था स्टूडेंट, वो मैंने आपके सामने रख दिया है। यानी इसमें मेरे लिए एक इम्पोर्टेंट है पार्ट कि अगर मैं इसमें ये लॉजिक ना दूं, अगर मैं इसे पोलर में कन्वर्ट ना करूं तो ये इंटीग्रेशन पॉसिबल नहीं है। यानी अगर मैं इस इंटीग्रेशन को देखूं तो दोनों इंटीग्रेशन ही एक्स और वाई अलग-अलग इंडिपेंडेंट है, क्योंकि दोनों लिमिट कांस्टेंट है, जैसा कि पहले भी हम डिस्कस कर चुके हैं। तो अगर कांस्टेंट लिमिट होती है तो वो अलग-अलग चली जाती हैं, अगर वेरिएबल में लिमिट होती हैं तो वो अलग-अलग नहीं जाती हैं। तो चूंकि कांस्टेंट की लिमिट है तो अगर मैं इस इंटीग्रेशन को देखूं स्टूडेंट, तो मैं इस इंटीग्रेशन को ऐसे भी लिख सकता हूं कि zero to infinity x square d x और फिर zero to infinity e to the power minus y square और डी वाई, मैं इसको ऐसे भी लिख सकता हूँ। लेकिन अगर ये खाली एक्स होता तो मैं इस इंटीग्रेशन को सॉल्व कर देता बीटा गामा की हेल्प से या कोई और डेफिनेशन यूज करके सब्स्टिट्यूशन मेथड से, किसी भी तरीके से मैं इसको सॉल्व कर देता। लेकिन अभी मेरी प्रॉब्लम ये है कि एक्स स्क्वायर को मैं सब्स्टिट्यूट कर नहीं सकता, तो ये सॉल्व ऐसे नहीं हो पाएगा। तो चूंकि ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो पा रही है तो मैं इसीलिए Polar Co-ordinates पे जा रहा हूँ। तो Polar Co-ordinates जाने के लिए मैंने देखा कि मुझे जो कंडीशन गिवन है एक्स जीरो और इन्फिनिटी के बीच में लाई कर रहा है, और अगर मैं वाई को भी देखूं तो वो भी जीरो और इन्फिनिटी के बीच में लाई कर रहा है। यानी मेरा जो फिगर है वो कुछ इस तरीके से बन रहा है कि एक्स भी लिमिट इन्फिनिटी तक जा रही है, वाई भी लिमिट इन्फिनिटी तक जा रही है, लेकिन जो रेडियस है अब आर, थीटा तो मुझे पता चल गया, थीटा जीरो से लेकर के, यानी थीटा अगर मैं देखूं तो जीरो से लेकर के पाई बाई टू तक चला गया है, तो थीटा जीरो से लेकर के पाई बाई टू हो जाएगा। थीटा अगर जीरो से पाई बाई टू है तो आर को भी देख लेता हूँ, आर रेडियस जीरो से जा रही है और आर इन्फिनिटी को टेंस कर रहा है, क्योंकि मेरे एक्स और वाई, एक्स भी इन्फिनिटी को टेंस कर रहा था और वाई भी इन्फिनिटी को टेंस कर रहा था, तो यानी आर भी इन्फिनिटी को टेंस करेगा, क्योंकि R square is the radius of the circle, x square plus y square equals to r square, तो r is the radius of the circle, तो वो भी इन्फिनिटी को ही टेंस करेगी। तो अगर मैं अपने इस इंटीग्रेशन को देखूं स्टूडेंट, तो देखिए कितना आसान इंटीग्रेशन ये बन गया है। अब आर की लिमिट जीरो टू इन्फिनिटी, थीटा की limit zero to pi by two, दोनों लिमिट कांस्टेंट। इसको मैं कह सकता हूँ e to the power minus r square, क्योंकि एक्स की जगह मैंने रखा आर कोस थीटा, वाई की जगह मैंने रखा आर साइन थीटा, तो x square plus y square की जगह पे आर स्क्वायर हो जाएगा, और जहाँ पे डी एक्स और डी वाई है उसकी जगह पे आर डी आर और डी थीटा हो जाएगा, यानी ये आर डी आर और डी थीटा हो गया है। तो लिमिट चूँकि कांस्टेंट है तो मैं इस लिमिट को, इस इंटीग्रेशन को ऐसे भी लिख सकता हूँ कि थीटा की limit zero to pi by two और ये डी थीटा हो गया इंटू आर की limit zero to infinity r e to the power minus r square और डी आर हो गया। तो यहाँ से अगर मैं इंटीग्रेशन को देखूँ तो ये इंटीग्रेशन मुझे पाई बाय टू वैल्यू दे रहा है, यानी ये पाई बाय टू हो जाएगा। और इसको अगर मैं देखूं तो आर स्क्वायर चूँकि यहाँ पे है, इसको जब मैं कुछ लेट करूँगा तो ये उसके डेरिवेटिव में चला जाएगा टू आर डी आर, यानी मैं यहाँ टू और बाई टू कर देता हूँ, तो यानी ये, ये हो जाएगा मेरे पास, अगर इस इंटीग्रेशन को देखूं तो ये मेरे पास सब्सटीट्यूशन करने से हो जाएगा one by two into zero to t, क्योंकि मैंने सब्सटीट्यूट कर लिया है तो ये उसमें चला जाएगा, तो e to the power minus t और d t, sorry this is infinity, e to the power minus t और डी टी हो जाएगा, यानी ये मेरा इंटीग्रेशन बना। अब ये मेरे पास पाई बाई फोर हो गया है, और ये डेफिनेशन मैं ऑलरेडी समझ चुका हूँ। अगर इंटीग्रेशन भी करना चाहें e to the power minus t upon minus यानी जीरो टू इन्फिनिटी, तो जब मैं इन्फिनिटी रखूँगा तो जीरो हो जाएगा, जीरो रखूँगा तो वन हो जाएगा, यानी pi by four is the answer. तो ऐसे मैं इसका आंसर निकाल सकता हूँ। तो स्टूडेंट अगर मैं अपने कर्व को पोलर में कन्वर्ट कर देता हूँ, अपने इंटीग्रेशन को पोलर में कन्वर्ट कर देता हूँ, तो मेरे लिए इंटीग्रेशन करना बहुत आसान हो जाता है। इस आसान करने का एक और एग्जाम्पल मैं आपके सामने देता हूँ। देखिए कितना अच्छा क्वेश्चन है, बहुत बड़ा लगना है देखने में, देखने से भी डर लग जाता है क्वेश्चन को, लेकिन देखिए पोलर से कितना आसान हो जाएगा। मुझे एक इंटीग्रेशन सॉल्व करना है स्टूडेंट, अगर आप ध्यान से देखें मेरे पास एक इंटीग्रेशन है आर रीजन के लिए square root of x square plus y square, ये मुझे इंटीग्रेट करना है। एक्स वाई प्लेन में दिया है, उसने कहा है दो सर्किल के बीच का रीजन चाहिए, यानी सर्किल का जो सेंटर है दोनों का ही वो ओरिजिन है। पहला सर्किल थीटा पहला circle x square plus y square equals to four inside वाला, और जो बाहर वाला सर्किल है स्टूडेंट अगर उसको आप देखें तो वो सर्किल है सेम सेंटर लेकर के x square plus y square equals to nine, ये दिया है। इसके बीच का रीजन है। अब जो रीजन एक में होगा वही चारों में हो जाएगा, यानी मेरा जो इंटीग्रेशन है अगर मैं एक में कैलकुलेट कर लूँ तो मेरा चारों में हो जाएगा। तो यानी फोर क्वाड्रेंट बन रही हैं, एक दो तीन चार। तो इंटीग्रेशन को मैं ऐसे लिख सकता हूँ, जब मैं पुट करूँगा एक्स की जगह पे आर कोस थीटा, वाई की जगह पे आर साइन थीटा, तो जहाँ पे x square plus y square आया उसकी जगह पे आर स्क्वायर, और जहाँ डी एक्स और डी वाई आएगा उसकी जगह पे आर डी आर और डी थीटा। अगर ये सारी वैल्यू मैं इसमें रखूँगा तो जो इंटीग्रेशन होगा ये मेरे पास आर हो जाएगा इंटू ये मेरे पास आर डी आर और डी थीटा हो जाएगा, दोनों लिमिट्स आ गई हैं, सब्सटीट्यूट हो गया सब कुछ। क्योंकि मैं फोर मैं एक में निकाल रहा हूँ, यहाँ पर थीटा जीरो है तो जीरो से यहाँ पाई बाई टू होता है तो zero to pi by two हो जाएगा। थीटा की वैल्यू जीरो से लेकर के पाई बाई टू, या तो आप स्टूडेंट ऐसा भी कर सकते हैं पूरे सर्किल के लिए zero to two pi limit लगा दें तो टू पाई भी लगा सकते हैं, फिर आपको फोर से मल्टीप्लाई करने की आवश्यकता नहीं है। तो चारों में अगर करना है तो फिर आप पाई बाई टू से कर सकते हैं, अदरवाइज टू पाई लगा करके भी इंटीग्रेशन कर सकते हैं। अब मेन बात है आर की लिमिट्स। अब आर की जो लिमिट्स है, आर यहाँ पर जीरो है बट यहाँ पे are to है और यहाँ पे आर थ्री है, यानी आर जो हो गया है वो टू से लेकर के और थ्री तक हो गया है। क्योंकि दोनों लिमिट कांस्टेंट है तो मैं अपने इंटीग्रेशन को ऐसे भी कर सकता हूँ कि इंटीग्रेशन ऑफ जीरो से लेकर के पाई बाई टू और यहाँ पर हो जाएगा डी थीटा इंटीग्रेशन ऑफ आर की वैल्यू टू से लेकर के थ्री तक, और ये हो जाएगा आर स्क्वायर डी आर। चूँकि कांस्टेंट लिमिट थी मैंने इसीलिए दोनों को अलग अलग कर दिया है। फोर बाहर चल रहा है इंटू डी थीटा से जो इंटीग्रेशन होगा वो पाई बाई टू आएगा, और यहाँ पर जो इससे इंटीग्रेशन होने वाला है आर की power three upon three into two two three हो जाएगा। यानी अगर इसको देखूँ तो ये इससे कैंसिल तो टू पाई हो जाएगा, इंटू थ्री अपॉन में आ गया, और ये जो इंटीग्रेशन है ये थ्री की पावर थ्री यानी ट्वेंटी सेवन हो गया है और माइनस एट हो गया है। यानी इसको अगर देखें तो two pi upon three into twenty seven यानी ट्वेंटी वन हो गया है, ये सेवन हो जाएगा तो सात दूनी चौदह पाई, यानी ये मेरा फोर्टीन पाई के इक्वल है। तो इस तरीके से स्टूडेंट अगर आप देखें तो कितना आसान ये पोलर फॉर्म इंटीग्रेशन को कर रहा है, जितना आप सोच भी नहीं सकते। ट्रिपल में भी इसका बहुत इंपॉर्टेंट रोल है, लेकिन कम से कम टू डायमेंशन यानी एक्स वाई से कार्टेशियन फॉर्म से पोलर में हम टू डायमेंशन में कैसे कन्वर्ट करते हैं ये आपको आना चाहिए। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है स्टूडेंट, सब लोग कोशिश करें कि सभी को आ जाए। Thank you very much.